Akshay Kumar भी चलने वाले हैं सलमान खान के रास्ते पर ही। सलमान खान जिस तरह के बिजनेस टेक्निक्स इस वक्त अपना रहे हैं, वही बिजनेस टेक्निक्स अब अक्षय कुमार और उनकी फिल्म के मेकर्स भी अपना रहे हैं। हाल ही में हमने देखा कि सलमान खान ने अपने Radhe फिल्म की रिलीज डेट की अनाउंसमेंट की और बताया कि किस तरह से इस फिल्म को एक हाइब्रिड तरीके से रिलीज किया जा रहा है, यानी कि थिएटर्स पर और ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स पर दोनों जगह पर इस फिल्म को एक साथ एक ही दिन रिलीज किया जाएगा। ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स वाले इस डिसीजन से बहुत खुश है, लेकिन थिएटर ओनर्स को बुरा लगा कि जब लोगों को टी वी पर घर पे बैठे ये फिल्में देखेगी तो थिएटर्स में तो कोई ये फिल्म देखने आएगा ही नहीं। लेकिन इस पेंडेमिक के वक्त में मेकर्स के पास इसके अलावा और कोई चारा नहीं था, क्योंकि फिल्म को जो बन चुकी है उसको ज़्यादा समय तक रख नहीं सकते हैं। जिन्होंने इस फिल्म को बनाया है उस पर उनका पैसा लगा है, जो पैसा मार्केट से उठाया होता है, और जितना रिलीज में डिले होता है उतना ही वो पैसा और उसका इंटरेस्ट बढ़ता रहता है। ऐसे में सलमान खान अपनी फिल्म Radhe को सेम डेट जो उन्होंने अनाउंस की उसी पर रिलीज करेंगे, वो भी हाइब्रिड तरीके से। और इसी रास्ते पर अब अक्षय कुमार चलने जा रहे हैं। अक्षय कुमार की वो फिल्म जो उन्होंने पिछले साल लॉकडाउन खुलते ही कंप्लीट की, जिसका एक अब्रॉड स्केड्यूल भी अक्षय कुमार कंप्लीट करके आए थे, यानी कि बेल बॉटम, ये फिल्म अब रिलीज के लिए तैयार है। इनिशियली ये फिल्म अट्ठाईस मई को थिएटर्स में आने वाली थी, लेकिन अब लॉकडाउन के चलते कोविड की सेकेंड वेव जिस तरीके से आई है, थिएटर्स अभी खुलने वाले नहीं है। ऐसे में अब जैकी और वासु भगनानी जो कि बेल बॉटम के प्रोड्यूसर्स हैं, वो ओ टी टी प्लेटफॉर्म से बात कर रहे हैं और कहा जा रहा है कि ये फिल्म भी ओ टी टी प्लेटफॉर्म और थिएटर्स में साथ में रिलीज होगी, यानी कि इस फिल्म के लिए अक्षय कुमार भी एक हाइब्रिड रिलीज की तैयारी कर रहे हैं। डिज्नी हॉटस्टार से मेकर्स की करीब करीब बात कंप्लीट हो चुकी है और ये फिल्म डेढ़ सौ करोड़ के आसपास ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स को बिकेगी। क्योंकि अक्षय कुमार की फिल्म है तो दूसरे बड़े ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स भी ट्राई कर रहे थे इस फिल्म के लिए। इनफैक्ट अमेजॉन ने इस फिल्म के लिए एक सौ पच्चीस करोड़ रुपए ऑफर किए थे मेकर्स को, लेकिन मेकर्स इस फिल्म को डेढ़ सौ करोड़ से कम में नहीं बेचना चाहते हैं, इसीलिए अब डिज्नी हॉटस्टार से बातचीत चल रही है। इसी फिल्म को लेकर आपको बता दें कि के आर के ने बहुत खुलासा किया था। उन्होंने कहा था कि अगर बेल बॉटम की कीमत डेढ़ सौ करोड़ है और अक्षय कुमार जिनकी मार्केट प्राइस एक सौ पच्चीस करोड़ है, तो फिर इस फिल्म की रिकवरी कैसे की जाएगी। डेढ़ सौ करोड़ मेकर्स इस फिल्म का अगर बजट बताते हैं तो एक सौ पच्चीस करोड़ अक्षय कुमार ने ले लिए, तो क्या ये फिल्म सिर्फ पच्चीस करोड़ में बन गई है? ये एक बहुत बड़ा सवाल जिस पर के आर के खुलासा करने वाले थे, लेकिन वासु भगनानी की तरफ से के आर के को एक लीगल नोटिस भेज दिया गया, जिसके बाद कोर्ट ने यह फैसला किया कि अगली सुनवाई तक के आर के इस बारे में नहीं बोल पाएंगे, इसीलिए शायद के आर के ने इस बात का खुलासा नहीं किया है। लेकिन हाँ, के आर के के कहने के बाद ये एक सवाल बन गया है कि आखिर अक्षय कुमार को इस फिल्म के लिए पैसा किस तौर पर दिया गया है।